आज हम आपको बताएंगे घर पर जो समान रखा होता है उससे पीजा कैसे बनाते हैं हमें पीजा के लिए मैदा चाहिए मैदा में जो हम उसे गूतेंगे तो उसमें इनो नमक और धही डालकर उसे गूत लाएं और फिर एक मूटी सी रोटी टाइप बनाने उसको कांटे की चमस से घूत लें घूत कर उस पर प्याज और लहसन का पेस्ट लगाएं फिर हरे धनी की चटनी लगाएं अब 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 ने की चटनी के बाद उसना जो शिम्मला मिर्च है टामाटा उसे उपर से डालने और उपर से पनीर कसकर जो ये ओवन है ओवन म जब हम उसको देखेंगे तो पूरा रेडी होगा हमें इसमें मार्केट से कुछ भी नहीं पर्चिस करना है जो घर में जैसे टामाटा रखे ही होते हैं शिम्मला में छोती ही है घर में जो वेजिटेवल है उसी से बना लें और किसी भी चटनी से खाएं पीजा और देखें बना कर इपर थैंक यू पो मैं बोच्छिंग वीडियों